तो इंसेफलाइटिस को लोग आम तोर पर बोलचाल की भाषा में जापानी बुखार कहते हो और ये एक प्रकार का दिमागी बुखार है जो कि वाइरल संक्रमन के कारण होता है ये खास किस्म के वाइरस के कारण लोगों के बीच फैलता है ये वाइरल मच्छर या फिर सूर के द्वारा ज्यादा फैलता है ज्यादा गंदगी वाले जगे पर भी ये वाइरस पनपता है तो आईए हम आपको बताते हैं कि आखिर क्या है इस बिमारी के लक्षन और क्या है इस्ते बच्चने के उपाए आपको बताते हैं क्या है जापानी इंसिफिलाइट्स के लक्षन बुखार, सिर्दर, गर्दन में जक्ड़न कमजोरी और उल्टी आना समय के साथ सिर्दर्द बढ़ते जाना हमेशा सुस्ती छाई रहना भूख कम लगना, तेज बुखार बच्चे का अती सम्मेदन शील होना भ्रम का शिकार होना, दौरे आना लक्वा मारना और इस्तिधी कोमा तक पहुँच सकती है छोटे बच्चों में जादा देर तक रोना पहले तो यह है कि इनसे बलाइटिस हो सकता है एका एक आजाएए उचों में एक दो दिन के इस्ट्रीओं फीवाइपीर उल्टी दस्ट की, शरीड में अकराण की में इनसे बलाइटिस में होता है कि जो अगर बच्चे को सीजर आ रहा है जटके जिसे कहते हैं जापानी बुखार या दिमागी बुखार से पीडित होने के बाद बच्चे की सोचने, समझने और सुनने की क्षमता प्रभावित हो जाती है आईए अब हम आपको बताते हैं जापानी बुखार होने पर मरीज के शरीर पर इसका क्या असर होता है सोचने, समझने और सुनने की क्षमता प्रभावित होती है ये वाइरस चुआ छूट से नहीं फैलता है एक से चौधर साल की उम्र के बच्चों में फैलता है पैसर साल के उपर के लोगों को चपेट में लेता है अगस्त, सितंबर और अक्तूबर महीने में ज्यादा फैलता है जापानी इंसिफिलाइट से बचाव के लिए सबसे एहम साफ सफाई है बारिश के मौसम में ये बुखार तेजी से फैलता है ऐसे में अगर हम ज़रूरी उपाय करें तो इस बिमारी से बच सकते है समय से टीका करन करमाएं, साफ सफाई से नहें गंदे पानी के संपर्क में आने से बचें मच्छरों से बचाव करने के उपाय करें घरों के आसपास पानी ना जमा होने दें बारिश के मौसम में बच्चों को बेहतर खान पान दे पिछली चार दशकों से जापानी बुखार बेहत खतरनाग बिमारी के रूप में उपरा था लेकिन सरकार की कोशिशों से अब इस पर नियंतरन पाया गया है जापानी बुखार के खिलाफ लडाई की जितनी जिम्मेदारी सरकार की है उतनी ही जिम्मेदारी आपकी और हमारी भी है ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया नियूज